नमस्कार, मैं प्रीति झा Sri Aurobindo Society की ओर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम शिक्षा में शून्य निवेश नवाचार ZIIEI द्वारा अभिनव शिक्षण तकनीक के अंतर्गत एक बेहद रोचक और महत्वपूर्ण नवाचार के बारे में आपको बताएंगे। हम innovative Pathshaala के अंतर्गत बेसिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश के कक्षा चार की हिंदी विषय की पुस्तक कलरव के पाठ 21 सबसे उजला को नवाचार थीम आधारित उपस्थिति के माध्यम से क्रियान्वित करेंगे। इस पाठ को ZIIEI के विभिन्न नवाचारों के माध्यम से पढ़ाया जा सकता है, लेकिन आज हम थीम आधारित उपस्थिति नवाचार के माध्यम से इस पाठ के पुनः अध्ययन की प्रक्रिया को समझेंगे। आइए जानते हैं कि इस नवाचार में नवीनता क्या है। थीम आधारित उपस्थिति एक ऐसा नवाचार है जो अभिनव तरीके से अपने छात्रों को अनुक्रमांक या नाम के स्थान पर पाठ से जुड़े शब्दों को बोलकर पाठ के कॉन्सेप्ट का पुनः अध्ययन कराते हुए पाठ को लंबे समय तक याद रखने में सहायता करता है। इस नवाचार की क्रियान्वयन अवधि है 20 मिनट। आइए जानते हैं कि इस नवाचार की क्रियान्वयन प्रक्रिया क्या है। इस नवाचार में शिक्षक विद्यार्थियों को पढ़ाए गए पाठ के कॉन्सेप्ट जैसे विलोम शब्द आदि का पुनः अध्ययन करवाते हैं, जिसमें विद्यार्थी अनुक्रमांक सुनने पर पाठ से जुड़े शब्द और उनके विलोम शब्द को बोलेंगे। पुनः अध्ययन के अंतर्गत जब छात्रों द्वारा पाठ को दोहराया जाता है तो उपस्थिति के माध्यम से विलोम शब्दों की जानकारी की पुनरावृत्ति भी होती है। छात्रों को विलोम शब्दों की जानकारी देने हेतु कुछ निर्देश भी दिए जाते हैं, जैसे जब कक्षा में उपस्थिति बोली जाएगी तो छात्र अपने रोल नंबर या नाम सुनने पर पाठ में आए शब्द और उनके विलोम शब्द बोलेंगे। अब इन सभी निर्देशों का सभी विद्यार्थी पालन करेंगे। आइए अब समझते हैं कि इस नवाचार को कैसे क्रियान्वित किया जाएगा। शिक्षक गतिविधि को शुरू करने के लिए विद्यार्थी का अनुक्रमांक या नाम बोलते हैं, जैसे अनुक्रमांक एक विकास। विकास अपने स्थान पर खड़ा होगा और पाठ से जुड़ा कोई भी एक शब्द बोलते हुए उसका विलोम शब्द बोलेगा, जैसे भारी का विलोम शब्द होता है हल्का। अनुक्रमांक दो पूजा अपने स्थान पर खड़ी होंगी और पाठ से जुड़ा कोई भी शब्द बोलते हुए उसका विलोम शब्द बोलेंगी, जैसे अविश्वास का विलोम शब्द होता है विश्वास। इस प्रकार शिक्षक इसी तरह से पाठ से जुड़े शब्दों के नाम बुलवाकर थीम आधारित उपस्थिति दर्ज करवा सकते हैं।
इस नवाचार के माध्यम से विद्यार्थियों को सीखने के प्रतिफल भी प्राप्त करवाए जा सकते हैं, जैसे दूसरों द्वारा कही जा रही बात को ध्यान से सुनकर अपनी प्रतिक्रिया व्यक्त करना और प्रश्न पूछना, पढ़ी हुई सामग्री और निजी अनुभवों को जोड़ते हुए उनमें उभरी संवेदनाओं और विचारों की मौखिक या लिखित अभिव्यक्ति करना। यह छात्र यह नवाचार छात्रों में अनेक मूल्य जैसे विनम्रता व जीवन कौशल जैसे गहन सोच, प्रभावी संप्रेषण के विकास में भी सहायक है। साथ ही साथ यह बाल केंद्रित दृष्टिकोण पर भी आधारित है। इस नवाचार के उपयोग से विशेष आवश्यकता वाले बच्चों को भी अनेक लाभ होते हैं, जैसे पाठ के महत्वपूर्ण शब्दों को चुनना और उस शब्द को कॉन्सेप्ट से जोड़ने पर स्मरण क्षमता में वृद्धि होती है। इस तरह के दिलचस्प नवाचार हम आप तक यूं ही लाते रहेंगे। आपसे अनुरोध है कि ZIIEI का यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो ZIIEI के फेसबुक पेज को ज़रूर लाइक करें और आप नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करके Innovative Pathshaala ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।